तो वो चेकिंग में आपको बताऊंगा फिर आपको मैं बताऊंगा कि ग्राउटिंग कैसे करनी है और कौन सी आपको ग्राउटिंग करनी होती है फिर मैं बताऊंगा कि आप वॉल टाइल का क्या खर्चा पड़ेगा लेवर रेड या फ्लोरिंग की टाइल का क्या खर्चा प हो या गर में अपनी टाइलिंग करवा रहे हो थोड़ी लंबी वीडियो है थोड़ा टाइम आपका लूँगा लेकिन इस वीडियो में इतना कुछ सीख के जाओगे कि आप खुद कुमेंट में थैंक्फूल होंगे कि हमने ये वीडियो देख ली क्यूंकि इससे आपका खर् या टाइल लगवाएं क्योंकि फ्लोरिंग लगने वाली है कोई यह नहीं कि एक दो साल के लिए 20 से 25 साल के लिए आपकी वो फिक्स होगी जो चीज लगेगा अगर बाकी इंटिरियर की बात करें वाल पेंट आ जो भी है तो उसको हम चेंज कर सकते हैं लेकिन फ्लोरिंग पेसे लिए यह आशेड़ नहीं होती है तो आज मैं आपको बताऊंगा क्यों मार्बल आपको नहीं लगाना चाहिए किया ररे इसंसों के पीछए और लगाना है क्या चीज़ें दे जी इसे क्हृक्तने तो सबसे पहली जो मैं झाल कर बात करने बाद स्ट्बे के बाद रह राजिस्तान से मिल जाएगा कफी जगह है खे में आपको कलर ऑप्शनarmed क्या होंगे वाइड ब्लैक्क गरीन जैलू उसमें लेकिन जो अगर और आजकल टाइल भी अच्छी लग री है क्योंकि टाइल में जो नई टाइल आई है एच्छी टाइल शाई है विट्रिफाइड जो मतलब ऐसी लुग देती है कि मार्वल भी असी लूग नहीं दे पाता है तो में चीज होती है इसके कि खराब चीज़ेंगे अच्छी तो बहुत चीज़ेंगी अच्छी सब चीज़ें इनके कोश्ट भी मैं आगे बताऊंगा मैं दोनों का